श्री गड़ेशाय नमाहा मा सरस्वती नमस्तु ब्यम आज थोड़ा सा विशे से हट कर बात करेंगे और आज एक मैं मॉडल हातेली पर बात करूँगा और आपको मित्रों यह दिखाऊंगा कि बारिक से बारिक राहू क्या-क्या क्रियेट कर सकते हैं अगर थोड़ा सा भी अगर राहू की एक लाइन भी कहीं चली जाती है तो वो क्या कर सकती है वो देखिए प्रस्तु धातेली में राहू का एक शांदार परवत बना हुआ है अब यह इनका मन्य ट्राइंगिल बना हुआ है राहू का परवत पूरी तरह चमक रहा है और इसमें जो ग्लो है जो शाइन है और देखिए शनी के परवत यही तो हमारी इनकाम है यही हमारी इनकाम है तो इनकाम हमारा राहू और शनी यह दो परवत ही दिखाते हैं हमारी सम्रिद्धी दिखाते हैं आज का विचे मैं सम्रिद्धी ही रख रहा हूँ और अब देखिए इस सम्रिद्धी के अंदर मैंने कुछ अपने पुराने वीडियो में भी बताया था और अभी मैं फिर एक बार रिपीट कर देता हूँ कि यह हमारी लाइफ लएन होती है और यहां तक हमारी कुछ चिनता की लाइन है यहज़िए लेकिन जब यहीन चिनता की लाइन author लाइफ लाइफ लाइन को छू जाती है तो राहू का नाकराद में प्रभाव आता है अब प्रस्तु हतेली में देखिए यहां से देखिए यह दुख देती है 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 यह एक चो मैंने तीसरी बनाई है वो तो इनके वानी के परवत पे जा रही है अगर कोई राहु परवत से मंगल परवत से निकल कर राहु परवत से होते हुए बुद्ध परवत पे चले जाए बशर्थ कि वो marriage की लाइन को नहीं काटना चाहिए मैं draw करके बता रहा हूं ऐसा निकले और यहां तक चली जाए तो बोलनेगी शम्ता दस हजार गुना जादा हो जाती है किसी सामान में व्यक्ति के मकाबले ये सरस्वति माता की किरपा होती है अब देखिए कोई लाइन लिकल कर कोई लाइन लिकल कर उसके मेरिज लाइन जो आप देख रहे हैं तो आसा फोकस करो ये वाली इसको इसको ना काड़ दे बस ये ध्यान रखना चाहिए बहुत अत्ता बनी हुई है अब देखिए अब डेंट कैसे लगता है जीवन में परिशानिया कैसे आती है कोई हम लोग जब राहू भगवान की और की और नहीं देखते हैं उनको नजर अंदाज करते हैं अपने शरीर में बैठे हुए उन अमरित में भगवान को हम विश्वास नहीं करते हैं बहुत समय इसमें लगा देते हैं कि क्या होता है और क्या नहीं होता है तो अब देखिए क्या होता है अब होता क्या है और नहीं होता है वो तो छोड़ी अब हस्त रेखा जो बताती है वो देखते हैं हर्स हस्त रेखा वर्तमान का पैमाना होता है और ये पैरामीटर होता है और ये इसका parameter क्या चल रहा है वो होता है इनका मणी बंद मणी बंद की पहली line जोतिश में अम्रित line होती है ये कलाई पे बनने वाई पहली line इसमें ना island बनना चाहिए देखिए ऐसी line जो प्रस्तुत हते लिए उसमें मैं देख नहीं पा रहा हूं ठीक से ये नहीं दे नही कि देखिए ये इनका मनी ट्राइंगल है और अब मैं थोड़ा सा इनको इंदाज करता हूं यहां से देखिए अंदर गई है अब मनी ट्राइंगल में कोई राहूर line पहुंच जाती है तो सुन्दरता जो उसकी है वो खतम हो जाती है और यहां पे देखिए डेंट बन गया अब डेंट बना थोड़ा सा आप रिलेशन्शिप समझ जिये मैं क्या बताना चाहता हूं यहां से मंगल परवर से कुछ चिंदा की लाइन लिकलती है और पार कर जाती हो यह राहू चित्र में प्रवेश कर जाती है और अब यह मनी ट्राइंगल में घुश जाती है मनी ट् लगा तो अब देखिए डेंट भी कहां लगा आया उसने यह वैपारिक लाइन है वैपारिक नुक्सान को इंगित करता है इस तरीके से नुक्षान की सुरवात होती है राहू परवत पर इसलिए किसी वी व्यक्ति को चाहे वो समान्य हो विशेस्ट हो इस छेत्र में विश केकिते ह हूँ नहीं कहते हुग नैंेगेटिव पंगल अनन गपोनंके कहते है तो हमें यह चेक करते रहना चाहिए था फ्रसू नेगस इस mask में इलिदि जैसे प्रसुर हतेली में देखे उल्टी मचली बनी हुई है लेकिन उल्टी मचली क्या हो गई है यहां से डेटोरेट हो गई है खतम होने लगी है और इन्होंने वह वह चीज़ को दिया है जो इनको शायद पता नहीं है क्योंकि जब भी कभी जनी पर वत पे कोईवी उल्ती मछली बनती तो वह बीडिया बैरॉंस की होती है जो मीडिया हाॉस चाल आते हैं तीन हजार करोडों रुपय देती हैं यह उस हाथ की वर्त होती है तीन हजार करोड से ज्यादा कभी कभी लोग कुछ ते हैं कि सर कितना पैसा तो मैं बोल रहा हूँ 3000 अगर मचली सीधी बनी है तो आप 300 करोण मान सकते हैं उस विक्ति को मिलता है उन्नत परवत है साफ सुतरा है आप देखिए यहां से यहां से इनकी लक लाइन लिकलती है तो जब लक लाइन लिकलती है आगे बढ़ती है और यहां पे मैं 35 मानता हूँ और यहां पे उपर मैं 55 मनता हूँ तो 55 से डेट वरेशं चालो होगा 55 की इससे डेट वरेशं चालो होगा और आप म emoc Você करके दिखाता हूं कि जब 55 से डेट वरेशंच Divine संच आप धिए यह वाली लाइन जो है लक की लाइन यह आगे बढ़ती है फिर यहां गाइव से 45 पेरिट हा वह बहुत कस्टमाई पीरिट था जातक ये पॉर्टी फाइफ से फिर एक अच्छा पीरिट चला और फिर ये 55 तक आया देखिए बहुत अच्छा पीरिट है लिकिन 55 का आकर फिर ये ब्लेक डॉट बना यहां से वह लकलाइन वीक पढ़ने लगी यहां से वह डिप्रेशन के जो छेत्र बन रहा था उसमें समाहित हो जाती है ग्रेट लॉस ओफ रिसॉर्सेस यह बहुत बड़ा लॉस होता है तन का मन का धन का अगर कोई लक लाइन हमारे भाग्य की लकीर चाकर इस डिप्रेशन एरिया में चली जाए यह डिप्रेशन का एरिया बना हुआ है और यहां पर जो धब्बा बनता है स्किन में यह प्रत्यक व्यक्ति को अपने हाथ में देखते रहना चाहिए इन दोनों उंगली के बीचों बीच में जो साइन बनता है कहीं देखना चाहिए कि कहीं किसी की स्किन में खराब तो नहीं हो रही है मैं बार बार अपने जोतिश और जो जोतिश नहीं भी जानते जो सम्माने सभी लोगों से बोलता हूँ यह डिप्रेशन का एरिया यहां पर जाल नहीं बनना चाहिए आप सब लोग चेक करते रहें तो उस जाल में चली जाती है जो जाल बना हुआ है जो हैल्थ इशूस भी दिखा रहा है देखिए अब यह जो लग की लाइन है एक बार जब एक बार जब खराब होती है तो फिर वह होती ही चली जाती है फिर वह होती ही चली जाती है अब आ बिश्य का चंद्रमा भी खराब कर रही है देखिए लाइन जुड़ी होती है यह इस परवत से अभी में चद्रमा पर आता हूँ अब देखिए शैनी भगवान की जो उगली होती हमें हमेशा देखते रहना चाहिए यह हमारा दूसरा नुकसा देखिए और भी है और भी है यह अगर यह उंगली में पढ़ रहे हैं इसका मतलब है कि आपके संसाधन कटके रहेंगे संसाधन ऐसा नहीं कि आपके संपत्ति जाएगी आपका शरीर के अंदर जो गुलुकोज है वह भी एफेक्ट होगा वह भी आपके संपत्ति अतन मन और धन मन में कूविचार आएंगे मन कहीं नगेल लगेगा नहीं बहुत सारी इश्यूज होंगे तो यह शनी की शनी उंगली है यहां पर हमको बहुत ध्यान रखना चाहिए हमको यहां से ध्यान रखना चाहिए प्राधंब में कोई भी मुसीवत आईगी तो यहां पर हम अपने परिवार में क्या बूलते हैं कभी भी कोई मुसीवत आने वाली होती है तो हमारी तुलसिय है वो समस्य तुल्सी बाता अपने ओपर ले लेती है घर में तुल्सी का पौधा निरंतर लगा के रखे सब लोग है कि सभी लोगों से लुद्ध है अब कि कि अब देखिए अब राहु का परवत जब खराब होता है तो चंद्र की तरफ देखिए अब चंद्र पर क्या हुआ अकरिति बनने लगी इससे कि पत्नी भाव में कमी आएगा पत्नी भाव पत्नी भाव कम हो जाएगा जबकु पहले जो धूमिल और हो मैं बना रहे हुए मचली पैरे हम अच्छी एक बन रहे है कि इतना चंद्र है महिलाओं का सायोग बहुत अच्छा मिलता है ऐसे जातक को उनके ग्रूप में बहुत महिलाएं होती है पतनी सुन्दर